हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रवि और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए 13 अप्रैल 2024 के Daily Current Affairs के क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, आपको बताने वाला हूँ आज की वीडियो में हम टोटल मिला के 20 क्वेश्चन पढ़ेंगे और इसी तरह हर दिन हम 20 क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप Daily Current Affairs की क्लास मुझसे ले लेते हो तो यकीन मानिए exam में आपको 95% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली देखने को मिलने वाले हैं। और आपको मैं वीडियो के लास्ट में बता दूंगा कि आपको इस वीडियो का पीडीएफ कैसे मिलने वाला है और आप डेली का फ्री में टेस्ट कैसे लगा सकते हो, ये भी आपको मैं लास्ट में बताऊंगा और eBOOK के बारे में भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लास्ट में दूंगा। तो चलिए हम शुरू कर लेते हैं पहले क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, अप्रैल 2024 में एसजेवीएन लिमिटेड का अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? फिर इस क्वेश्चन में ये बोला गया है कि बताओ कि एसजेवीएन लिमिटेड के नए सीएमडी कौन बने हैं। राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, सुशील शर्मा। सुशील शर्मा जो हैं एसजेवीएन लिमिटेड के नए सीएमडी बने हैं। फ्रेंड्स, ये है फोटो सुशील शर्मा जी की। अगर हम डिटेल में बात करें, सुशील शर्मा को एसजेवीएन लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, ये मैंने आपको क्वेश्चन में बताया। अगर हम बात करें एसजेवीएन लिमिटेड की, भारत सरकार और हिमाचल प्रदेश सरकार के बीच एक संयुक्त उद्यम है। स्थापना हुई थी एसजेवीएन लिमिटेड की 1988 में और मुख्यालय कहाँ पर है? शिमला, हिमाचल प्रदेश में। और इसी के साथ फ्रेंड्स आपको मैं बताना चाहता हूँ कि जो एसजेवीएन है इसे पहले सतलुज जल विद्युत निगम के नाम से जाना जाता था, लेकिन अभी इसे डायरेक्टली एसजेवीएन ही कहा जाता है। फ्रेंड्स, हमारे क्वेश्चन की टाइप थी नियुक्तियाँ, तो मैं आपको पिछले कुछ नियुक्तियाँ रिवाइज करवा देता हूँ। अगर हम बात करें राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के नए कोच कौन बने हैं, नाम है इनका हरेंद्र सिंह। उसके बाद अगर हम बात करें जयराज शनमुगम की, ये वैश्विक हवाई अड्डा परिचालन के प्रमुख बने हैं। मनोज पांडा सोलहवें वित्त आयोग के सदस्य बने हैं। श्रीनिवास पल्लिया ये विप्रो के सीईओ बने हैं हाल ही में। संतोष कुमार झा कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन के सीएमडी बने हैं। जॉयश्री दास वर्मा फिक्की महिला संगठन की अध्यक्ष बनी है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक कौन सा बन गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, HDFC bank. याद रखना है कि लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला जो पहला निजी बैंक बना है ना, वो है एचडीएफसी बैंक। अगर हम डिटेल में समझें, निजी ऋणदाता एचडीएफसी बैंक ने लक्षद्वीप के कवरत्ती द्वीप में एक शाखा खोली है, जिससे यह केंद्र शासित प्रदेश में उपस्थिति रखने वाला एकमात्र निजी क्षेत्र का बैंक बन गया है। अगर हम बात करें एचडीएफसी बैंक की, एचडीएफसी बैंक की स्थापना अगस्त 1994 में हुई थी, मुख्यालय मुंबई में है और MD and CEO Shashidhar Jagdishan. और फ्रेंड्स, अगर हम बात करें लक्षद्वीप की, लक्षद्वीप जो है भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है और आपको ये पता होना चाहिए कि अरब सागर में स्थित है। और आपसे ना exam में क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताओ कि जो लक्षद्वीप है इसमें कुल मिला के कितने द्वीप हैं, तो आपका आंसर होगा 36 द्वीप हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है। और राजधानी क्या है? कवरत्ती।
नेक्स्ट है हमारा question, QS world university ranking 2024 में विकास अध्ययन पाठ्यक्रमों के लिए भारत का कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष पर है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय, जिसे कि हम शॉर्ट में जेएनयू बोलते हैं। डिटेल में अगर हम समझें, इस रिपोर्ट के जारी करता है क्यूएस। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय भारत का सर्वोच्च रैंक वाला विश्वविद्यालय बन गया है तथा विश्व भर में बीसवें स्थान पर है। चीन, अमेरिका, ब्रिटेन के बाद अनुसंधान केंद्र के रूप में भारत चौथे स्थान पर है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर आपसे एग्जाम में पूछ लें कि जो क्यूएस की रैंकिंग जारी हुई है इसमें अनुसंधान केंद्र के रूप में भारत को कौन सा स्थान मिला है, तो भारत को चौथा स्थान मिला है, पहला मिला है चीन को। रैंकिंग विश्वविद्यालयों की संख्या के मामले में भारत एशिया में 101 विश्वविद्यालयों के साथ चीन के बाद दूसरे सबसे अधिक प्रतिनिधित्व करने वाला देश बन गया है। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जो है नई दिल्ली में स्थित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड यानी कि आईएनसीबी ने किस भारतीय को बोर्ड में तीसरे कार्यकाल के लिए निर्वाचित किया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, जगजीत पवाडिया। जगजीत पवाडिया को अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड यानी कि आईएनसीबी ने, मैं आपको बताना चाहता हूं कि तीसरे कार्यकाल के लिए निर्वाचित किया है। फ्रेंड्स, ये आप फोटो देख सकते हो, ये है इनकी फोटो जगजीत पवाडिया की। डिटेल में अगर हम समझें, भारत की जगजीत पवाडिया गुप्त मतदान के जरिए मार्च 2025 से 2030 के लिए अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड यानी कि आईएनसीबी के तीसरे कार्यकाल के लिए निर्वाचित हुई है। अगर हम बात करें आईएनसीबी की, मैं फुल फॉर्म बता चुका हूँ, अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड होता है। 1968 में स्थापना हुई थी, मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में है, सचिव एवं प्रमुख है मार्क कोलेहोन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य का पहला ग्लास स्काईवॉक ब्रिज कहाँ बनाया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, चित्रकूट। उत्तर प्रदेश का जो चित्रकूट शहर है, आपको यहाँ बताना चाहता हूँ, यहाँ पर पहला glass skywalk skywalk bridge बनाया गया है। ये उत्तर प्रदेश का पहला है। उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले के तुलसी जलप्रपात में देश का प्रदेश का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज बनाया गया है। इस ब्रिज का निर्माण वन और पर्यटक विभाग ने करवाया है। अगर हम बात करें ग्लास स्काई वॉक ब्रिज होता क्या है, देखो सबसे पहले तो आपको फोटो में देख के पता लग रहा होगा कि कुछ इस प्रकार का ये है, ठीक है, ग्लास का बना हुआ है, लोग यहाँ पर आके मतलब वॉक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ग्लास स्काई वॉक ब्रिज होता क्या है, यह एक पैदल यात्री पुल है जिसमें कांच का डेक या फर्श होता है जो आगंतुकों को नीचे की ज़मीन या पानी देखने की अनुमति देता है। अगर फ्रेंड्स हम बात करें उत्तर प्रदेश की, तो आपको बताना चाहता हूँ उत्तर प्रदेश का जो स्थापना है 24 जनवरी 1950 को हुआ था। राजधानी लखनऊ है, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हैं।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में वेलेरो टेक्सास ओपन का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा, राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए अक्षय भाटिया। ये नाम आपको ध्यान रखना है, ये इनकी फोटो है। डिटेल में अगर हम समझें, भारतीय अमेरिकी अक्षय भाटिया ने टीपीसी सैन एंटोनियो में वेलोरो टेक्सास ओपन प्लेऑफ जीत के साथ अगास्टा नेशनल में मास्टर्स में अपनी जगह बनाई है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें वेलेरो टेक्सास ओपन की, इसकी स्थापना 1922 में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? सैन एंटोनियो टेक्सास में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में विश्व लेखक संगठन यानी कि डब्ल्यू ओ डब्ल्यू द्वारा विश्व साहित्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी ममता सागर। याद रखना है, ममता सागर को विश्व लेखक संगठन द्वारा विश्व साहित्य पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। डिटेल में अगर हम समझें, बेंगलुरु की कन्नड़ कवि, लेखिका, शिक्षाविद और कार्यकर्ता ममता जी सागर को विश्व साहित्य में उनके योगदान के लिए वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन ऑफ राइट्स यानी कि डब्ल्यू ओ डब्ल्यू से विश्व साहित्य पुरस्कार मिला है। और इस समारोह का आयोजन कहाँ पर हुआ था? नाइजीरिया के अबूजा में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में किसे एंटी पायरेसी ऑपरेशन के लिए ऑन द स्पॉट यूनिट प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किया गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए ये। राइट आंसर हो जाता है option A I N S Sharda. I N S का फुल फॉर्म होता है इंडियन नेवल शिप। तो आई एन एस शारदा को आपको बताना चाहता हूँ कि एंटी पायरेसी ऑपरेशन के लिए ऑन द स्पॉट यूनिट प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किया गया है। डिटेल में अगर हम समझें, भारतीय नौसेना के एक पोत I N S Sharda को एंटी पायरेसी ऑपरेशन के सफल संचालन के लिए एडमिरल आर हरि कुमार द्वारा ऑन द स्पॉट यूनिट प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किया गया है। जहाज ने ईरानी मछली पकड़ने के जहाज के सभी 19 चालक दल के सदस्यों की सुरक्षित रिहाई में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में सरहुल पर्व किस राज्य में मनाया गया है? ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए झारखंड। झारखंड में सरहुल पर्व जो है ये मनाया गया है। डिटेल में अगर हम समझें, सरहुल झारखंड क्षेत्र में विभिन्न जनजातियों द्वारा मनाया जाने वाला एक लोकप्रिय त्यौहार है। यह पर्व आदिवासी नववर्ष है। ये भी आपने ध्यान रखना है, आदिवासी नववर्ष है सरहुल त्यौहार जो कि मनाया जाता है झारखंड में। सरहुल का अर्थ है वृक्षों की पूजा। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात झारखंड की हुई है। झारखंड की स्थापना हुई थी 15 नवंबर 2000 को। रांची इसकी राजधानी है। नए मुख्यमंत्री बने हैं चंपई सोरेन, ये नाम भी आपको ध्यान रखना है। और राज्यपाल है सीपी राधाकृष्णन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जल जीवन मिशन के तहत घरों में नल का पानी उपलब्ध कराने में पहला स्थान किस जिले ने हासिल किया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी नीलगिरी। तमिलनाडु का जो फ्रेंड्स नीलगिरी जिला है, ठीक है, ये नाम आपने याद रखना है, तमिलनाडु का है नीलगिरी जिला, जो कि जल जीवन मिशन के तहत घरों में नल का पानी उपलब्ध कराने में पहले स्थान पर रहा है। डिटेल में अगर हम समझें, जल जीवन मिशन के तहत नल से जल पहुंचाने में सबसे तेजी से देश में पहला स्थान तमिलनाडु के नीलगिरी ने हासिल किया है। यूपी के महोबा जनपद ने देश में दूसरा स्थान और आंध्र प्रदेश में पहला स्थान हासिल किया है। अगर हम बात करें टॉप तीन जिले की, नीलगिरी मैंने आपको बताया तमिलनाडु का नंबर एक पे, महोबा उत्तर प्रदेश का नंबर दो पे, कुड्डालोर तमिलनाडु का नंबर तीन पर। जल जीवन मिशन योजना को 15 अगस्त 2019 को शुरू किया गया था। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जैन धर्म जैन धर्मगुरु जिनका नाम है लोकेश मुनि लोकेश मुनि को किस देश में प्रेसिडेंट्स गोल्ड वॉलंटियर सर्विसेज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी यूएसए, यानी कि अमेरिका में जैन धर्मगुरु लोकेश मुनि को प्रेसिडेंट्स गोल्ड वॉलंटियर सर्विसेज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। डिटेल में अगर हम समझें, जैन धर्मगुरु लोकेश मुनि को जनता के कल्याण और मानवता के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए अमेरिका के प्रेसिडेंट्स गोल्ड वॉलंटियर सर्विस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। प्रेसिडेंट्स वॉलंटियर सर्विस अवार्ड का चयन अमेरिकी सरकार के एक स्वतंत्र एजेंसी अमेरिकॉप्स करती है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, इलेक्ट्रिक वाहन बैटरी रिसाइकलिंग या बोल सकते हो ईवी बैटरी रिसाइकलिंग में स्टार्टअप सहयोग को प्रोत्साहित करने के लिए भारत ने किसके साथ साझेदारी की है? राइट आंसर हो जाता है इसका ऑप्शन बी यूरोपीय यूनियन। ईयू के साथ आपको बताना चाहता हूँ इलेक्ट्रिक वाहन यानी कि ईवी बैटरी बैटरी रिसाइकलिंग में स्टार्टअप को सहयोग देने के लिए भारत ने समझौता करा है। डिटेल में अगर हम समझें, यूरोपीय संघ यानी कि यू ईयू और भारत ने एक सहयोगी पहल की घोषणा की है जो इलेक्ट्रिक वाहन बैटरियों की रिसाइकलिंग को बढ़ावा देने के लिए स्टार्टअप साझे साझेदारी को बढ़ावा देगी। यह पहल सर्कुलर अर्थव्यवस्था प्रथाओं को आगे बढ़ाने में मदद करेगी। अगर फ्रेंड्स हम बात करते हैं यूरोपीय संघ की, आपको बताना चाहता हूँ यूरोपीय यूनियन 27 देशों का एक समूह है। इसकी स्थापना 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुई थी। मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। अध्यक्ष हैं Ursula von der Leyen. Next है हमारा क्वेश्चन, आई कैन कोच नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सिद्धार्थ रा, सिद्धार्थ राजशेखर। सिद्धार्थ राजशेखर जो हैं ये आई कैन कोच नामक पुस्तक के लेखक हैं, ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, सिद्धार्थ राजशेखर ने अपनी परिवर्तनकारी पुस्तक श्रृंखला आई कैन कोच के खंड टू और तीन के विमोचन की घोषणा की है। पुस्तकों को फ्रीडम बिजनेस रिट्रीट 2024 में लॉन्च किया गया, जो चेन्नई के लीला पैलेस में दो दिवसीय कार्यक्रम था। बस आपको इसमें याद रखना है कि जो आई कैन कोच नामक पुस्तक है इसके लेखक हैं सिद्धार्थ राजशेखर। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस 2024 कब मनाया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी 11 अप्रैल को। याद रखना है 11 अप्रैल को मनाया गया है राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस 2024, या बोल सकते हो national safe motherhood day. Important point समझते हैं, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस प्रतिवर्ष 11 अप्रैल को मनाया जाता है। उद्देश्य क्या है? मातृ स्वास्थ्य और कल्याण के महत्व को उजागर करना। और साल 2004 में पहली बार राष्ट्रीय स्तर पर इस दिवस को मनाया गया था। और आपको बताना चाहता हूँ कि 2024 में अभी कोई भी थीम इसकी घोषित नहीं हुई है।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में किस देश ने पहली बार अपनी जहाज आधारित रक्षा प्रणाली जिसका नाम है सी डोम तैनात की है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, इजराइल देश ने। इजराइल देश ने पहली बार अपनी जहाज आधारित रक्षा प्रणाली जिसका नाम है सी डोम इसे तैनात किया है। डिटेल में अगर हम समझें, इजराइल ने पहली बार दक्षिणी शहर इलियट के पास देश के हवाई क्षेत्र में प्रवेश करने वाले संदिग्ध लक्ष्य के खिलाफ अपनी जहाज आधारित रक्षा प्रणाली जिसे सी डोम कहा जाता है तैनात की है। सी डोम आयरन डोम वायु रक्षा प्रणाली का एक नौसैनिक संस्करण है जिसका उपयोग रॉकेट और मिसाइल हमलों से बचाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में यूएस इंडिया टैक्स फॉर्म का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, तरुण बजाज। तरुण बजाज को फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ यूएस इंडिया टैक्स फोरम का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स ये इनकी फोटो है। डिटेल में अगर हम समझें, US India strategic and partnership forum यानी कि यूएसआईएसपीएफ ने पूर्व राजस्व सचिव और आर्थिक मामलों के पूर्व सचिव जिनका नाम है तरुण बजाज को यूएस इंडिया टैक्स फोरम का प्रमुख नियुक्त किया है। जनवरी 2024 में बजाज यूएसआईएसपीएफ में एक सलाहकार बोर्ड के सदस्य के रूप में शामिल हुए और अब यूएस भारत टैक्स फोरम का नेतृत्व करेंगे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस आईआईटी ने त्वरित रोग पहचानने वाले नैनो सेंसर का आविष्कार किया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए आईआईटी जोधपुर। याद रखना है आईआईटी जोधपुर ने त्वरित रोग पहचानने वाले नैनो सेंसर का आविष्कार किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं, आईआईटी जोधपुर ने देश का पहला अपनी तरह का ह्यूमन ब्रीथ सेंसर बनाया है और आपको बताना चाहता हूं इसका निर्माण जो है मेक इन इंडिया के तहत किया गया है। यह मेटल ऑक्साइड और नैनो सिलिकॉन से बना है जो इसे दूसरे मौजूदा सेंसर से अलग बनाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में किस देश के पूर्व लेग स्पिनर जिनका नाम है जैक अल्बास्टार का तिरानवे साल की उम्र में निधन हो गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड देश के थे पूर्व लेग स्पिनर जिनका नाम है जैक अल्बास्टार, इनका तिरानवे साल की आयु में निधन हो गया है। यह है इनकी फोटो। अगर हम बात करें न्यूजीलैंड की, प्रशांत महासागर में ऑस्ट्रेलिया के पास स्थित एक देश है। राजधानी काफ़ी बार एग्जाम में पूछी गई है, वेलिंगटन है। प्रधानमंत्री हैं क्रिस्टोफर लक्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी का सबसे बड़ा डिजिटल कैमरा जिसका नाम क्या है एल एस एस टी, शॉर्ट में, अरे पूरा नाम क्या है legacy survey of space and time का निर्माण किसने किया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी कि अमेरिका देश ने पृथ्वी का सबसे बड़ा डिजिटल कैमरा जिसका नाम है legacy survey of space and time, short में इसको एल एस एस टी भी बोलते हैं, का निर्माण किया है। डिटेल में अगर हम समझें, अमेरिकी ऊर्जा विभाग के विज्ञान कार्यालय द्वारा वित्त पोषित यह कैमरा रिकॉर्ड ब्रेकिंग 3200 मेगापिक्सल का दावा करता है, जिसे ब्रह्मांड के अभूतपूर्व विवरण को खोजने और रहस्यमयी अंधेरे पदार्थ और अंधेरे ऊर्जा का प्रकाश डालने के लिए डिज़ाइन किया गया है। आखिरी क्वेश्चन करते हैं हम इस वीडियो का, लास्ट में है दो क्वेश्चन का टेस्ट। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय एम ओ आर टी।
टी एच ने वर्ष 2023-24 में कितने किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्गों का निर्माण किया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी बारह हज़ार तीन सौ उनचास किलोमीटर का। ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने 2023-24 में बारह हज़ार तीन सौ उनचास किलोमीटर नेशनल हाईवे बनाकर अपना अब तक का दूसरा सबसे बड़ा निर्माण कार्य किया है। इससे पहले सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने 2020-21 में तेरह हज़ार तीन सौ सत्ताईस किलोमीटर नेशनल हाईवे का रिकॉर्ड निर्माण किया था। और आपको बताना चाहता हूँ, प्रेजेंट में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के मंत्री हैं नितिन गडकरी जी। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए। फ्रेंड्स, आपको ये पता लग रहा होगा कि मैंने आपको 20 क्वेश्चन क्यों करवाए, क्योंकि फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप डेली के 20 करंट अफेयर क्वेश्चन पढ़ लेते हो ना, तो आपका ना एग्जाम में ना एक भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है, ठीक है। मैंने बहुत एफर्ट्स करे आप सभी के लिए फाइल बनाने में, ताकि आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिले। डेली के बीस क्वेश्चन पढ़ाऊंगा फ्रेंड, डेली बीस क्वेश्चन पढ़ के जाना, क्योंकि फिर आजकल ना दस क्वेश्चन पढ़ के जाने से कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। सिर्फ दस क्वेश्चन में से आपको हार्डली फिफ्टी परसेंट पेपर देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप बीस क्वेश्चन डेली के पढ़ते हो ना, तो हंड्रेड परसेंट आपका डन है कि आप सारे क्वेश्चन सही करके आओगे, ठीक है। तो दो क्वेश्चन का टेस्ट आ गया जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन ये है, अप्रैल 2024 में लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक कौन सा बन गया है? चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा क्वेश्चन है, अप्रैल 2024 में सरहुल पर्व किस राज्य में मनाया गया है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगती है। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, सबसे पहले फ्रेंड्स आप ना मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। टेलीग्राम है current affairs by Ravi, current affairs by Ravi. इस टेलीग्राम चैनल पे ना मैं आपको बताना चाहता हूँ कि डेली आपको पीडीएफ मिला करेगी इस 20 क्वेश्चन की, ठीक है। और इसी के साथ मैं आपकी ना प्रैक्टिस भी करवाऊंगा टेलीग्राम पर ही, ठीक है, जहां पर आपसे एमसीक्यू में क्विज लूँगा मैं, बिल्कुल फ्री है फ्रेंड्स आप सभी के लिए, ठीक है। तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, यहाँ पे आप डेली करंट अफेयर का टेस्ट भी लगा सकते हो। फ्रेंड्स मैंने आप सभी के लिए करंट अफेयर फिर से स्टार्ट कर दिया है, बस आप सभी के सपोर्ट की ज़रूरत है। बेस्ट कंटेंट मैं आप सभी के लिए हर दिन लेकर आऊँगा, सबसे पहले सुबह चार बजे लेकर आऊँगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.